कॉंग्रेस पार्टी को यह जो बहुत बड़ा जटका लगा है जिसके अंदर एक सीनियर नेता और फॉर्मर चीफ मनिस्टर जमु कश्मीर के रह चुके गुलाम नभी अजाद जो की कैबिनेट में भी मंतरी रह चुके है और जिनके लिए खुद परधान मंतरी नरेंदर काली को देखते हुए और उन्होंने जिस तरह से हर चीज को एज ओपोजिशन लीडर प्रेजेंट किया हुआ जब जब पार्लिमेंट लगती थी तो उनससाब चीजों को देखते हुए आज एक कॉंग्रेस पार्टी से एक बड़े नेता का जाना कॉंग्रेस पार्टी के एक बहुत बड़ा जो है जटके के बराबर है मेरे साथ मुनीश शर्मा जी है जो की भारती जनता पार्टी के सीनियर नेता है उनका क्या कहना है इस बड़ी उपलब्धी के उपर जो ये एक बड़ी राजनीती में एक बड़ा एक वैक्यूम सा आ जाएगा कॉंग्रेस पार् कि वहां पर परिवार चलता है और अजाज साहब ने अपनी लेटर में लिख भी दिया कि राहूल गांती जी जब से आए हैं प्रेजडेंट बनके तब से जो है कॉंग्रेस पार्टी के अंदर सही नीजल लए देखे मैं तो यह मानता हूं कि कांग्रेस एक बहुत बड़ा ड इज़ती हो रही थी जिसना उनको इगनोर किया जा रहा था हर पहलू पर नजद अंदाज किया जा रहा था मैं यह मानता हूं कि यह फैसला गुलाव नवी इज़ाज साहब को बहुत पहले ले लेने चाहिए चलो हम मानते हैं देर आए दरुस्त आए उन्होंने अगर फैस किसी ऐसा दल है जो सिर्फ परिवारबाद को लेके चलने वाला दल है जहां किसी की कोई इज़त नहीं है जिनियूओ साहब की बातना करें कल अनन शर्मा ने सिफा दिया कल कोई और दे रहा है परसू कोई और दे रहा है आप देखें लगातार कांगर्स के सीनियर लीडर्स जो हैं जिनके बलबूते कांगर्स चलती थी वो कांगर्स को छोड़ते चले जा रहे हैं और मुझे लगता है एक दिन ऐसा आएगा सोनिया राहुल गांदी और पिंका गांदी सिर्फ यह तीन ही लोग कांगरस में बज जाएंगे बाकी साइब सिर्फ परिवार को बढ़ाने के लिए लगातार कभी सुनिय गांदी जी कभी गांदी जी यह क्या यही राष्टिय देख्शी का भी लोग है क्या इनकी पार्टी में कोई और लोग नहीं है लेकिन क्योंकि अपने हाथ से सत्ता ना चली जाए आपने हाथ से पावर ना चली जाए सिस्टम ना चला जाए यह उसको देखते हुए सिर्फ परवारबाद को बढ़ाते हैं और इनकी गल्ट नितियों के कारद आज कांगर्स जो है पूरे देश से कांगर्स का सवाया हो रहा है और आशीर जी आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है मैं आपको ये विश्वास से कह देता हूं बढ़ान मंतरी जी ने दोजाज चोदा में नारा दिया था कांगर्स मुक्त भारत और जम्मू कश्मीर में इसकी शुरूआ शामलाल शर्मा जी ने की थी और आप देखेंगे अभी गुलाम नवीजात जी का जाना एक बहुत बड़ा जटका और कांगर्स जमीन पे आपको ब बहुत बुरा हल होने वाला है क्योंकि यह बंच बाद प्रवारबाद की जो राजनिती है इसने देश का तो बेड़ा गर्क किया ही है लेकिन आप देखेंगे इसका जो दंच है वो कांगर्स को भी लगता दस्ता जा रहा है और इतनी पुरानी पार्टी जो कभी जिन्हों बिलकुल डूब जाएगी और इसका पतन जो है आपको लगेगा कि इसका पतन जो है उसके बाद मुगल जैसे आज मुगल नहीं मिले ऐसे आने वाले समय में कांगर्स नहीं मिलेगा क्या बीजेपी में आने के कुछ चांसिस उनके क्या आपको लगता है कि बीजेपी में आ सकते हैं गुलाम नोबी जाहाँ देखिए इसके बारे में आज उन्होंने रिजाइन किया है इसके बारे में तो मैंने कैसा लेकिन अगर आए तो पार्टी मुझे लगता है कि भारती जनता पार्टी का राष्टे नेते तो क्योंकि गुलाम नभी अजाज साहब एक अच्छा चेहरा जम्मों के शमीर करें हैं और अगर ऐसा नेता कोई पार्टी में आता है तो मुझे लगता है हमारे पार्टी का नेते तो बुनका स्वागत करेगा बहुत शुक्रिया मुझे इसी बात के निकले सीनियर नेता भाजपा के मुझे शर्मा जी ने साफ कर दिया है कि ये सिर्फ नीती हैं सोनिया गांदी और राहूल गांदी और प्रिंका वाडरा की हैं जिस वज़ा से आज एक बड़े दिगज नेता कॉंग्रेस पार्टी दिया जाए देखते रहें जेके मीडिया धन्यवाद राम राम